श्री राम जी के समान शील और स्नेह का निर्वाह करने वाला दूसरा और कौन है? ऐसे शील सिंधु कृपा सिंधु श्री राम विपिनवास करके नर लीला कर रहे हैं। खरदूषण आदि के साथ 14 राक्षस आए तो श्री राम जी ने लक्ष्मण जी से कहा कि श्री सीता जी को लेकर गिरी कंदरा में चले जाओ। लक्ष्मण जी ने कहा कि प्रभु फिर तो आप अकेले रह जाएंगे, राक्षसों पर विजय कैसे प्राप्त करेंगे? श्री सीता जी भी संग नहीं और मैं भी संग नहीं, न सहयोगी साथ न शक्ति साथ। श्री राम जी ने कहा इन राक्षसों पर विजय युक्ति से पाई जाती है। वह युक्ति क्या है? भगवान ने कहा अकेले रह जाओ। इतना बढ़िया संकेत है। श्री लक्ष्मण जी ने समझना चाहा, प्रभु ने कहा बाद में समझाएंगे, अभी जाओ। पर कितना सुंदर संकेत, राम जी अकेले रह गए। आप अकेले रह जाओ, विकारों से सुरक्षित हो। द्वितीया द्वयम भयम भवति, दूसरा द्वंद्व का कारण बनेगा। एक वकील साहब का बेटा कहता था, पिताजी हमें अकेले में डर लगता है। पिता तार्किक वकील जो था, कहने लगा अकेले में डर लग ही नहीं सकता। वकील का बेटा बोला हमको तो अकेले में ही डर लगता है। अच्छा, अकेले में किस बात का डर लगता है, किसका डर लगता है? बेटा बोला अकेले में हमें भूत का डर लगता है। तो वकील ने कहा फिर तुम अकेले कहां रह गए, एक तुम दूसरा तुम्हारा भूत, डर शुरू।
हम अगर बिल्कुल अकेले रह सकें, हमारे अलावा कोई हो ही नहीं, मुझे मेरी मंजिल कहां लेके आई, जहां मेरे अपने सिवा कुछ नहीं है। हम ही हम हो बस। हम ही थे भूले, हम ही में भूले, हमें ढूंढने हम ही चले, हम ही ने खोजा हम ही ने पाया, हमें मिले तब हम ही मिले, दूसरा है ही नहीं। बिल्कुल अकेले रह गए, हमारे अलावा दूसरे की सत्ता है ही नहीं। ऐसे भाव में रहने वाला व्यक्ति सहज विकारों से मुक्त हो जाता है। निजानंद मस्ती में मैं झूमता हूं, कहां कौन कैसा न मैं पूछता हूं। खिले हैं जमाने में गुल रंग बिरंगे, मिसाले भंवर होके मैं गूंजता हूं। गुजिश्ता जमाने में थे कर्म जितने, उन्हें ज्ञान होली में मैं फूंकता हूं। न जीने की इच्छा न मरने की चिंता, कजा से निडर होके मैं घूमता हूं। और मिली हैं जिनसे ये बेहद निगाहें, पकड़ उनके कदमों को मैं चूमता हूं। हुआ मुक्त सबसे बड़ी खुशनसीबी, फकीरी खजाने को मैं लूटता हूं। मैं ही मैं। श्री स्वामी राम तीर्थ जी लिखते हैं, पानी के जहाज से यात्रा करते समय तूफान आया, लगा कि जहाज डूबने वाला है। स्वामी जी का मन घबराया तो स्वामी जी तुरंत अपने मन को डांटते हुए कहते हैं, कांपता है दिल तेरा अंदेश ऐ तूफान से क्यों, ना खुदा तू लहर तू किश्ती भी तू साहिल भी तू, तू ही तू है, दूसरा है ही नहीं। और जब दूसरा न बचे तो द्वंद्व होगा कहां से। श्री राम जी कहते हैं बस मैं अकेला रह जाऊं, और अकेले ऐसे रहे कि सबके भीतर राम ही राम, राम ही राम, राम ही राम। जिधर देखो उधर राम जी ही राम जी, राम जी ही राम जी। देखई परस्पर राम करी संग्राम, रिपुदल लरी मरियो। सारे राक्षस आपस में लड़कर मिट गए, सारी बुराइयां मिट जाएंगी अगर केवल श्री राम रह जाएं, राम रह जाएं। इसीलिए हम लोग परस्पर बोलते हैं तो कहते हैं राम राम। इसका अर्थ ही है कि इधर भी राम और उधर भी राम, सामने वाले में भी राम। प्रणाम करना जिसको कर रहे हैं उसमें भी राम, और जो प्रणाम कर रहा है उसमें भी राम।
हरे राम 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 सीता राम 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 हरे।
हरे राम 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 सीता राम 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 हरे राम हरे राम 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 सीता राम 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 हरे हरे राम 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 सीता राम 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 हरे राम राम राम। यह नाम बनाया प्रथम पूज्य गणपति जी को पल में, यह नाम मिल गया यही अवलंबना शबरी को जंगल में मिल गया। लाखों का बेड़ा पार किया पहुंचाया प्रभु के धाम। राम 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 सीता राम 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 हरे राम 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 सीता राम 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 सीता राम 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 सीता राम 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 राम। श्री सीताराम जी महाराज की, महाराज की, महाराज की, महाराज की, महाराज।